हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर के बारे में तो ये लेक्चर हमारा एक्सप्लेन एंड एडिटोरियल सीरीज़ का लेक्चर है, जिसके अंदर हम indian express newspaper या इसके अलावा जो कोई इम्पोर्टेंट newspaper हैं जैसे कि business line and business standard, तो उनसे रिलेटेड कोई यहाँ पे हमारे एग्जाम के पर्पज़ के जो एडिटोरियल्स होंगे उनको कवर करेंगे इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर। स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैक्सिमम हम indian express से रिलेटेड ही जो एडिटोरियल्स एंड एक्सप्लेन्स हैं उनको भी कवर किया जाएगा यहाँ पे। और द हिंदू के जो एडिटोरियल्स के बारे में बात करें तो उसका एक जो सेपरेट लेक्चर सीरीज़ है वो आप हमारे टेली Telegram Channel या हमारा यूट्यूब चैनल है वहाँ पे देख सकते हो। द हिंदू के जो एडिटोरियल्स हैं वो वहाँ पे कवर किए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, यहाँ आज का जो एडिटोरियल डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। आप देखिए कि सबसे पहले हम बात करेंगे कौन-कौन से टॉपिक्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो कोविन का डाटा लीकेज की वजह से ये टॉपिक न्यूज़ के अंदर में था, तो ये हमारे कहाँ एग्जाम के पर्पज़ से कैसे इम्पोर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री के अंदर साइबर सिक्योरिटी का एक टॉपिक है सिलेबस के अंदर में, तो जीएस पेपर थ्री के अंडर में इसको कवर किया जा सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अल नीनो के बारे में तो ज्योग्राफी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो जीएस पेपर वन के अंदर पूछे जाते हैं। या आप देखिए कि अल नीनो को यहाँ पे अगर डिजास्टर के साथ में अगर कवर किया गया या मानसून पैटर्न के साथ में कवर किया गया या एग्रीकल्चर के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, तो इसको जीएस पेपर थ्री के अंदर भी इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है अल नीनो एंड ला नीनो के बारे में। नेक्स्ट हम यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी के बारे में बात करेंगे। ये कल का जो indian express है उसके अंदर इसको कवर किया गया था। तो अकाउंटेबिलिटी का जो टॉपिक है वो जीएस पेपर सेकंड के अंदर है। जीएस पेपर सेकंड का जो सिलेबस है उसके अंदर गवर्नेंस है और गवर्नेंस के कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं कि अकाउंटेबिलिटी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, ये डार्विन के बारे में है, तो साइंटिफिक टेम्पर को डेवलपमेंट करने के लिए किस तरीके से डार्विन की जो थ्योरी है वो ज़रूरी है। और यहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे यहाँ पे इम्पोर्टेंट है हमारे यहाँ पे कि जो डार्विन को जो बैन करने का या जो साइंटिफिक एवोल्यूशन है उसको किस तरीके से बैन किया गया है काफ़ी सारे कंट्रीज़ के अंदर। और एक न्यूजीलैंड का कॉन्सेप्ट है जहाँ पे एंशिएंट जो नॉलेज है और मॉडर्न जो साइंटिफिक नॉलेज है दोनों को वहाँ पे कवर किया गया है कंबाइन वे के अंदर में। तो उस एग्जाम्पल के बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स आप देखिए कि साइंटिफिक टेम्पर को डेवलपमेंट करना हमारी फंडामेंटल ड्यूटी का भी एक पार्ट है, तो आपको फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में पता होना चाहिए आर्टिकल 51 ए के बारे में, और उसको फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ऐड किया गया था स्वर्ण सिंह कमेटी के बाद में, स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन के बारे बाद में। तो स्टूडेंट्स इन सबको हम कवर करेंगे। तो हमारे फर्स्ट टॉपिक के बारे में अगर हम बात करें तो फर्स्ट टॉपिक है कोविन का जो डाटा है उसके लीकेज के बारे में। हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा इसको डिनाई किया गया है और हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा एक यहाँ पे जो कमेटी है वो कॉन्स्टिट्यूट की गई है। जो सर्ट इंडिया है, जो Indian computer and emergency response team है, हमारी जो ministry of electronics and information technology है, मीटी जो मिनिस्ट्री है, उसके अंडर में आता है ये इंस्टीट्यूशन। और इसका मेन काम यही है कि हमारे कंट्री के अंदर अगर साइबर सिक्योरिटी से रिगार्डिंग में कोई प्रॉब्लम है तो उसको डील करना इसका मेन वर्क है। तो उन सब टॉपिक्स के बारे में हम यहाँ पे देखते हैं कि साइट के द्वारा किस तरीके से जो रिपोर्ट है वो निकाली जाएगी और किस तरीके से हमारे यहाँ पे जो साइबर सिक्योरिटी है वो इम्पोर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि कोविड नाइन्टीन के आउटब्रेक के समय आपको काफ़ी सारे जो ऐप हैं, काफ़ी सारा जो डिजिटल जो पुश है या डिजिटल डेवलपमेंट है वो देखने के लिए मिलता है। तो कोविन जो प्लेटफॉर्म है, कोविन प्लेटफॉर्म के अगर हम फुल मीनिंग की बात करें, कोविड वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क है, कोविड वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क है। इसको क्यों क्रिएट किया गया था? कोविन को जो क्रिएट करने का बिहाइंड का मेन रीज़न ये था कि पेंडेमिक के समय में ये जो ऐप है इसके थ्रू जो कोविड की जो वैक्सीन है उसका रजिस्ट्रेशन या कोविड की जो वैक्सीन का जो सर्टिफिकेशन है वो सभी आपको इस कोविन प्लेटफॉर्म के थ्रू ही अवेलेबल था। तो इस वजह से जो कोविन प्लेटफॉर्म है ये इम्पोर्टेंट है। ऐसे ही दो और इम्पोर्टेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म थे उस समय में, एक आरोग्य सेतु है, आरोग्य सेतु आपको देखने के लिए मिलेगा। आरोग्य सेतु के अलावा आप देखिए कि वहाँ पे ही आपको उसी समय में एक उमंग ऐप है जो कि डिजिटल गवर्नेंस के पर्पज़ से या मोबाइल गवर्नेंस के रूप से भी उसको जाना जाता है। उसका प्रेजेंट आपको जो प्रेजेंस है वो भी देखने के लिए मिलती है। तो ये जो तीनों ऐप्स हैं इसके अंदर बताया गया है कि जो कोविन का जो प्लेटफॉर्म है जो कि बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर में है और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का जो यहाँ पे एम्पावर्ड ग्रुप है वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग में, उनके द्वारा इस ग्रुप को हेड किया जाता है इस कोविन के प्लेटफॉर्म को नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा, जो कि हमारी 2017 के अंदर में जो हमारी नेशनल हेल्थ पॉलिसी है उसके थ्रू जो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है वो क्रिएट की गई थी हमारी जो हेल्थ पॉलिसी 2017 के थ्रू में। स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर हम बात करें कि ये कोविन प्लेटफॉर्म है, कोविन प्लेटफॉर्म के बारे में हमने डिस्कस किया कि ये वैक्सीन पासपोर्ट के रूप से भी इसको जाना जाता था सेकेंड वेव या फर्स्ट वेव के समय। उस समय अगर किसी को ट्रैवल करना है तो कोविन का आपका पास सर्टिफिकेशन होना चाहिए। कोविन का जो फंक्शनिंग था उसके बारे में हमने देखा कि कोविन का जो फंक्शनिंग है वो यहाँ पे सर्टिफिकेशन है वो प्रोवाइड करवाना है, किस तरीके से यहाँ पे जो वैक्सीनेशन है उसका वेरिफिकेशन है वो सब इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना था। आरोग्य सेतु एंड उमंग ऐप है, उमंग ऐप की फुल फॉर्म के बारे में बात करें, unified unified mobile application for new age governance है। तो आपको गवर्नेंस के रिगार्डिंग के जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देखने के लिए मिलती है, या गवर्नेंस ड्राइविंग जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देखने के लिए मिलती है उमंग ऐप के थ्रू। अब यहाँ पे आपको साइबर सिक्योरिटी से रिगार्डिंग में कुछ इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि साइबर सिक्योरिटी क्या है। स्टूडेंट्स जो हमारा साइबर स्पेस स्पेस है या डिजिटल स्पेस है उसको सिक्योर करना ही साइबर सिक्योर साइबर सिक्योरिटी माना गया है। जो हमारा डिजिटल स्पेस है, जो हमारा डिजिटल स्पेस है उसको सिक्योर करना ही साइबर सिक्योरिटी का पर्पज़ माना गया है यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी के अंदर में। क्या इंडिया में साइबर सिक्योरिटी है वो हो सकती है या साइबर सिक्योरिटी की ज़रूरत क्यों है, क्यों यहाँ पे डिजिटलाइजेशन है वो इंक्रीज हुआ है? तो उसके बिहाइंड के अगर हम बात करें कि इंडिया में जो साइबर सिक्योरिटी है उसकी नीड की ज़रूरत क्यों है, सबसे पहले आप देखिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डिजिटलाइजेशन को पुश है वो किया गया है। आप देखिए कि हमारा डिजिटल इंडिया मिशन है, काफ़ी सारे ऐसे जो वर्किंग कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलते हैं प्रेजेंट समय में डिजिटल वे में। जैसे हम बात करें आफ्टर कोविड के बारे में, जो ऑनलाइन वर्क हैं, आप जो ये वीडियो देख रहे हो ये भी ऑनलाइन के थ्रू ही है। तो ऐसे काफ़ी सारे जो वर्क हैं वो इंक्रीज हुए थे। डिजिटल जो पुश है वो आपको देखने के लिए मिलता है साइबर सिक्योरिटी के रिगार्डिंग में। हाँ, हमारे यहाँ पे जो, जो यहाँ पे सिस्टम्स जो यूज किए जाते हैं, जो मोबाइल फ़ोन्स यूज किए जाते हैं, तो साइबर सिक्योरिटी इंडिया की एक वल्नरेबल देखने के लिए मिलती है। आप देखिए कि काफ़ी सारे जो रैंसम कॉल्स हैं, काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल्स को हैक किया जाता है, वहाँ पे रैंसम्स मांगी जाती हैं। ऐसे आपको इंसिडेंट्स समय-समय पे देखने के लिए मिलते हैं। साइबर यूज़र्स की जो संख्या है वो इंक्रीज हुई है ड्यू टू मोबाइल जो इंटरनेट का पेनिट्रेशन इंक्रीज होने की वजह से, और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन है वो आप देखिए कि यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं। तो इस वजह से जो साइबर सिक्योरिटी है उसकी नीड है कि ये जो online transaction means digital space के अंदर जो लोगों का वर्किंग वर्किंग जो स्पेस है, चाहे वो डिजिटल ट्रांजैक्शन के पर्पज़ से हो या ऑफिस वर्क की वजह से हो, एजुकेशन के पर्पज़ से हो, वो इंक्रीज होने की वजह से यहाँ पे एक प्रॉपर साइबर सिक्योरिटी होनी चाहिए। साइबर सिक्योरिटी क्या है कि साइबर स्पेस या डिजिटल स्पेस को सिक्योर करना किसी भी एक डैमेज से, किसी भी एक अटैक से या मिसयूज से, वो ही साइबर सिक्योरिटी है। अब मेन इश्यू क्या है हमारे यहाँ पे इंडिया में साइबर सिक्योरिटी के रिगार्डिंग में, तो आप देखें कि इंडिया में जो लोगों के पास जो डिजिटल लिटरेसी है, या आप देखिए कि जो डिजिटल इलिटरेसी है वो काफ़ी हाई है। इलिटरेसी काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से काफ़ी सारे, इवन आप देखिए कि काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जो हमारे यहाँ पे जो हमारा ही कोई ना कोई कोर्स या इनिशिएटिव से वो ज्वाइन करते हैं और बाद में वो दो तीन दिन तक इस तरीके से करे करते रहेंगे कि मेल को किस तरीके से ओपन करना है। तो इस तरीके के इंसिडेंट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। Even that students are preparing for UPSC और उनको मेल्स ओपन करना नहीं आता, इस तरीके के जो इंसिडेंट्स हैं। तो डिजिटल लिटरेसी है वो लिटरेसी है वो आपको काफ़ी हाई देखने के लिए मिलती है। हमारे जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग है वो इंडिया की नहीं है, बाहर के कंट्रीज़ के ऊपर हम डिपेंड हैं। तो जो इम्पोर्ट इम्पोर्ट डिपेंडेंस होने की वजह से हमारे यहाँ पे जो साइबर सिक्योरिटी के जो इश्यूज़ हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। और अन अनरिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड्स हैं। आप देखिए कि अगर आपके पास में कोई डिजिटल फ्रॉड होता है तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि काफ़ी कुछ लोगों को ये नहीं पता कि इसका जो reporting है वो कहाँ पे करनी है, चाहे आपके डिजिटल ट्रांजैक्शन के अंदर कोई फ्रॉड हो, तो अनरिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड्स आपको देखने के लिए मिलता है। इसके रिगार्डिंग में आप देखिए कि जो डिजिटल फ्रॉड हैं या जो फिशिंग की जो एक्टिविटी है वो आपको दो तीन सेंटर्स हैं जो इंडिया के अंदर इमर्ज हुए हैं। एक जामतारा नाम की जगह है झारखंड के अंदर, जामतारा नाम की जगह है जिसके रिगार्डिंग में एक आपको वेब सीरीज है वो भी देखने के लिए मिलती है कि वहाँ पे किस तरीके से जो साइबर फ्रॉड हैं वो किए जाते हैं। हरियाणा और राजस्थान का जो मेवात का एरिया है, मेवात के एरिया के अंदर भी इसके जो इंसिडेंट्स हैं वो इंक्रीज हुए हैं। तो स्टूडेंट्स ये बेसिकली साइबर फ्रॉड है और उनका अनरिपोर्टिंग है, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो इंडिया में इनके रिगार्डिंग में किस तरीके से कोई स्टेप्स लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, एक तो आप देखिए कि जो सर्ट है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है, उसको क्रिएट किया गया। इसके अलावा साइबर सुरक्षित जो भारत इनिशिएटिव हैं वो लॉन्च किए गए हैं। नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है 2013 के अंदर में साइबर सिक्योरिटी का जो पॉलिसी है वो आपको देखने के लिए मिलता है कि साइबर सिक्योरिटी होनी चाहिए, ये सभी हमारे जो इम्पोर्टेंट जो साइबर स्पेस है उसको सिक्योर करना है। इसके अलावा जो हमारे क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर हैं उनको पीएमओ के अंडर में उनको प्रोटेक्शन सेंटर्स हैं वो क्रिएट किए गए हैं। National critical information infrastructure protection centres हैं अंडर द पीएमओ, उनको डेवलप किया गया है। तो स्टूडेंट्स ये साइबर सिक्योरिटी के बारे में था कि साइबर सिक्योरिटी क्या है और कोविन के प्लेटफॉर्म के थ्रू ये जो टॉपिक है वो न्यूज़ के अंदर में आया है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे अल नीनो एंड मानसून पीरियड के बारे में कि अल नीनो का कॉन्सेप्ट क्या है और मानसून को किस तरीके से वो इफ़ेक्ट करता है, उस सब टॉपिक्स के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको अल नीनो एंड ला नीनो के बारे में पता होना चाहिए और ये कॉन्सेप्ट क्या है। ये तीन यहाँ पे एक न्यूट्रल को न्यूट्रल मूवमेंट भी आपको वहाँ पे देखने के लिए मिलेगा और इन तीनों जो यहाँ पे जो तीन फेज हैं, जो पैसिफिक ओशियन के बीच का जो वार्म वाटर या जो कूल डाउन ऑफ वाटर है या वाटर के मूवमेंट के रिगार्डिंग के जो यहाँ पे ज्योग्राफिकल फिनोमिना है, इन तीनों को यहाँ पे कंबाइन वे में जाना जाता है। ये अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन या E N E N S O के नाम से भी उसको जाना जाता है, जो पैसिफिक ओशियन के अंदर वाटर का जो मूवमेंट है। तो अल नीनो का अगर हम बात करें, अल नीनो के अंदर आप प्रेजेंट समय में वो न्यूज़ के अंदर है, आपको यहाँ पे जो सरफेस टेम्परेचर है हमारे जो इक्वेटोरियल एंड पैसिफिक ओशियन के रीजन का, वहाँ का जो सरफेस टेम्परेचर है वो आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। जो हमारा इसकी वजह से जो मानसून जो रेनफॉल है उसको ये सप्रेस करता है, उसको ये डिक्लाइन करता है। लानिनो इसका कम्प्लीटली अपोजिट है। लानिनो के अंदर आपको यहाँ पे जो सरफेस टेम्परेचर है वो कूलिंग डाउन देखने के लिए मिलेगा, काफ़ी कम देखने के लिए मिलेगा।
और आप देखिए कि जो इक्वेटोरियल एंड पैसिफिक जो ओशियन रीजन है उसके अंदर काफ़ी कम होगा और आपको जो बारिश है वो काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। एक थर्ड फेज होता है जिसके अंदर जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो रफली लॉन्ग टर्म एवरेज उनका जो टेम्परेचर है वो सी सरफेस का जो एवरेज टेम्परेचर आपको देखने के लिए मिलेगा, तो कम्प्लीटली न्यूट्रल है। इन तीनों को यहाँ पे अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के रूप से भी जाना जाता है। अभी अल नीनो का जो कॉन्सेप्ट है वो कब यहाँ पे एग्जिस्टेंस के अंदर आया, किस तरीके से ये वेरी करता है, उसके बारे में अगर हम समझने की कोशिश करें तो आप देखिए कि जो अल नीनो है, अल नीनो की वजह से आपको ओशियन, इसके अलावा जो एटमॉस्फेरिक का जो एयर प्रेशर है जिसके अंदर वेस्ट से ईस्ट की साइड में जो यहाँ पे एयर प्रेशर्स हैं जो बेसिकली फ्लो करते हैं, तो एटमॉस्फेयर का जो सिंक्रोनाइज वे है, जो कूलिंग इफेक्ट है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि वेस्टर्न पार्ट के अंदर कौन है, ईस्टर्न पार्ट के अंदर कौन सा रीजन है। तो यहाँ पे हम यहाँ जो वाटर मूवमेंट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे बेसिकली इस इस रीजन के अंदर में। अब आप सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अल नीनो और ला नीनो का जो कॉन्सेप्ट है वो कब एग्जिस्टेंस के अंदर आया। तो सबसे पहले जो अल नीनो है वो 1920 के समय में उसको रिपोर्ट किया गया था। जो लोकल पॉपुलेशन है पेरू एंड इक्वाडोर का, उस पेरू और इक्वाडोर की जो लोकल पॉपुलेशन है उनके द्वारा इसको अवेयर करवाया गया। और ला नीनो जो जिसकी वजह से बारिश होती है, मानसून काफ़ी अच्छा होता है, वो उस वो फिनोमिना आपको 1980 के समय देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे पता होना चाहिए अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन ये कॉन्सेप्ट क्या है। आप देखें कि वाटर का अगर हम मूवमेंट के बारे में बात करें तो स्टूडेंट्स जो इक्वेटोरियल एंड पैसिफिक ओशियन का जो ये रीजन है, अगर हम बात करें कि जो इक्वाडोर एंड पेरू पेरू का जो वेस्ट वाला जो रीजन है, और इसके अलावा अगर आप देखें कि जो फिलीपींस एंड इंडोनेशिया का जो रीजन है, ये फिलीपींस एंड इंडोनेशिया से लेकर पेरू एंड इक्वाडोर का ये जो रीजन है, इसके अंदर आपको जो लैंड सरफेस है वो नहीं देखने के लिए मिलती है। तो थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर के आसपास का ये जो एरिया है, इस थर्टीन थाउजेंड आसपास के इस एरिया के अंदर में सनलाइट आपको मैक्सिमम देखने के लिए मिलेगी। और ये देखिए कि आप ये इक्वेटोरियल का रीजन है और यहाँ पे आपको जो ट्रेड विंड्स हैं, ट्रेड विंड्स के नाम से जानी जाती हैं, जो आपको कि जो ट्रेड विंड्स हैं उनकी आपको डायरेक्शन ईस्ट से वेस्ट की तरफ देखने के लिए मिलती है। ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो ट्रेड विंड्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलती हैं। तो ये ट्रेड विंड्स की वजह से यहाँ पे जो पानी है वो यहाँ पे मूवमेंट है उसका देखने के लिए मिलेगा। तो ये पानी का जो मूवमेंट है उसी का या कम्प्लीटली ये जो फिनोमिना है जो इसको अल नीनो एंड ला नीनो के रूप से जाना जाता है, जिसके अंदर आप देखिए अगर हम बात करें अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के बारे में तो ट्रेड विंड की वजह से जो ट्रॉपिकल रीजन है, ट्रॉपिकल रीजन की वजह से यहाँ पे जो सनलाइट का जो एक्सपोजर है वो मैक्सिमम देखने के लिए मिलता है। कोई भी लैंड सरफेस ना होने की वजह से पानी का जो मूवमेंट है वो क्वाइट आपको वार्म है, क्वाइट मूवमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ट्रेड विंड्स की वजह से यहाँ पे जो वार्म वाटर है, कहीं पे भी जो गर्म पानी होगा वो गर्म पानी यहाँ पे जो मूवमेंट है वो स्टार्ट करेगा।
और यहाँ पे जो वार्म वाटर है वो यहाँ पे मूवमेंट है वो स्टार्ट करेगा और मूवमेंट स्टार्ट करने की वजह से ये आपको यहाँ पे तो ट्रॉपिकल रीजन के अंदर आपको जो पानी है वो गर्म होता हुआ दिखाई देगा और परमानेंट वहाँ पे जो विंड सिस्टम है या जो ट्रेड विंड्स हैं उनकी प्रेजेंस होने की वजह से आप देखिए कि यहाँ पे ट्रेड विंड्स की प्रेजेंस होने की वजह से जो पैसिफिक ओशियन का जो वाटर है उसका जो मूवमेंट स्टार्ट होगा और रिलेटिव वार्म वाटर को ये वो यहाँ पे वेस्टर्न वर्ड जो डायरेक्शन है उसके लिए वो पुश करेगा। तो इसकी वजह से आपको देखने के लिए मिलेगा जो सरफेस वाटर है, ईस्टर्न जो पैसिफिक ओशियन का जो सरफेस वाटर है वो यहाँ पे जो मूवमेंट है, ये वाटर का जो मूवमेंट है वो देखने के लिए मिलेगा। और फिर वार्म वाटर को यहाँ पे रिप्लेस किया जाएगा कोल्ड वाटर के द्वारा। कोल्ड वाटर के द्वारा इस जो वार्म वाटर है उसको वहाँ पे रिप्लेस किया जाएगा। वार्म वाटर का मूवमेंट होगा और जो यहाँ पे डाउन साइड में जो कोल्ड वाटर है उसका अपवेलिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट्स यही जो कंप्लीट मूवमेंट है उसी का कॉन्सेप्ट, उसका जो ट्रेड विंड्स के साथ में जो कोरिलेशन है वो अल नीनो एंड ला नीनो को क्रिएट करता है। अब देखिए कि अल नीनो एंड ला नीनो को किस तरीके से क्रिएट करेगा। एक नॉर्मल समय में हमने देखा कि जो ट्रेड विंड्स हैं जो वे, वेस्ट से ईस्ट के, जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो फ्लो हैं वो करती हैं जो ट्रेड विंड्स हैं, बट कुछ समय आपको इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा कि जो ट्रेड विंड्स की जो यहाँ पे जो रफ्तार है या जो स्पीड है या ट्रेड विंड्स यहाँ पे आपको जो काफ़ी कमज़ोर हैं वो देखने के लिए मिलेंगी। तो उस समय में ये इफ़ेक्ट करता है हमारा कम्प्लीटली जो ज्योग्राफी का फिनोमिना है उसके बारे में। तो यहाँ से जो गर्म पानी है, जो वार्म सरफेस वाटर है, वो कंटिन्यू उसका जो पुश है वो स्टार्ट होता है और पुश स्टार्ट होने की वजह से इनको जो लैंड मास है वो यहाँ पर फिलीपींस एंड इंडोनेशिया का जो रीजन है उसके अंदर जो लैंड मास है वो देखने के लिए मिलेगा। तो लैंड मास आपको देखने की वजह मिलने की वजह से आप देखिए कि इस रीजन के अंदर में आपको यहाँ पे जो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे जो गर्म पानी है वो यहाँ पे उसका जो स्टॉपेज है वो आपको देखने के लिए मिलेगा इस लैंड मास की वजह से। और यहाँ से जो यहाँ का जो कोल्ड पानी है उसका मूवमेंट इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका एक मेन रीज़न ये है कि आपको इस तरीके से वार्म वाटर ज़्यादा होने की वजह से और यहाँ पे जो पानी यहाँ पे जो स्टोर होगा तो जो सी लेवल है ईस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडोनेशिया के अंदर में वहाँ पे आपको जो सी लेवल है वो आपको हमेशा ज़्यादा या हाफ मीटर हायर देखने के लिए मिलेगा western coast of Ecuador and Peru से। तो वार्म सरफेस वाटर जो इंडोनेशिया के पास होगा, जो इंडोनेशिया के यहाँ पे जो वार्म वाटर यहाँ पे रीच करेगा तो यहाँ पे जो लो प्रेशर एरिया है उसको क्रिएट करेगा। लो प्रेशर एरिया क्रिएट करने की वजह से जो यहाँ पे वार्म एयर होगी उसका जो अपवर्ड मूवमेंट है वो आपको देखने के लिए मिलेगा और इसकी वजह से जो क्लाउड हैं वो फॉर्म होंगे, हैवी रेनफॉल आपको देखने के लिए मिलेगी। या आप देखिए कि जो एयर जो फ्लो करेगी वो यहाँ पे मानसून सिस्टम को बिल्ड करने में हेल्प करेगी, जिसकी वजह से इंडिया और इस रीजन के अंदर आपको जो काफ़ी अच्छा जो मानसून है वो देखने के लिए मिलता है।
हायर एल्टीट्यूड के ऊपर अगर हम बात करें, एयर एयर का जो मूवमेंट है वो ईस्टर्न पैसिफिक ओशियन के लिए यहाँ पे स्टार्ट होता है और जो अपोजिशन डायरेक्शन में होगा, ट्रेड विंड्स के अपोजिशन डायरेक्शन में, और जो लोअर एल्टीट्यूड्स के लिए फ्लो करेगा, तो विंड सरफेस का इस तरीके से मूवमेंट भी आपको देखने के लिए मिलेगा। जब यहाँ पे कम्प्लीटली जो अपोजिट कंडीशंस होंगी, जहाँ पे ट्रेड विंड्स कमज़ोर होंगी, तो उस समय में ये जो मूवमेंट है वो रिड्यूस होगा और मूवमेंट को रिड्यूस होने की वजह से यहाँ पे वार्म वाटर है वो आपको इसी रीजन के अंदर में देखने के लिए मिलेगा। जो यहाँ पे पेरू एंड इक्वाडोर का जो रीजन है, जो वहाँ पे ट्रेड विंड्स कमज़ोर होने की वजह से इसी एरिया के अंदर आपको जो वार्म वाटर है वो देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे जो मानसून सिस्टम है वो कमज़ोर होगा, मानसून की जो अच्छी रेनफॉल नहीं आएगी, उसको हम अल नीनो के रूप से जानते हैं। और जहाँ पे अच्छी रेनफॉल आपको रिसीव करने के लिए मिलेगी उसको ला नीनो के रूप से हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो स्टूडेंट्स आप इसको ज्योग्राफी की जो अपनी किताब है उसमें जाके एक बार ज़रूर से रीड करना। नेक्स्ट अगर हम बात करें अकाउंटेबिलिटी के बारे में है, जीएस पेपर हमारा जो जीएस पेपर सेकंड है, जीएस पेपर सेकंड के अंदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ गवर्नेंस है, उसी के अंदर जो अकाउंटेबिलिटी जो चैप्टर्स है उसको यहाँ पे कवर किया गया है। ये उड़ीसा का जो ट्रेन एक्सीडेंट है बालासोर का, तो फर्स्ट आप बालासोर रीजन के बारे में भी रीड करना कि बालासोर कहाँ पे है, बालासोर कोस्ट की इम्पोर्टेंस क्या है, हमारे हिस्ट्री के पर्पज़ से कोई इम्पोर्टेंट तो नहीं है, तो उसके बारे में आप देखना। एब्सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी के बारे में अगर हम बात करें तो आप देखिए कि यहाँ पे बताए गए हैं कि काफ़ी अर्लियर कुछ इंसिडेंट्स हैं वो भी देखने के लिए मिले, जहाँ पे आपको गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो नहीं देखी गई है, चाहे कारगिल इन्फिल्ट्रेशन हो, 26/11 हो, मुंबई अटैक या पुलवामा अटैक हो। बट यहाँ पे जो राइटर हैं उन्होंने कहा है कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो फाउंडर्स हुआ करते थे उनके द्वारा पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को चूज किया गया था। अब आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी के बारे में पता होना चाहिए क्यों इसको चूज किया गया था, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो फाउंडर्स हैं उनके द्वारा माना गया कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है उसके द्वारा यहाँ पे मोर अकाउंटेबिलिटी या मोर जो रिस्पॉन्सिबल है, रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस है वो देखने के लिए मिलती है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा सेपरेट एंड प्राइवेट वे में आपको देखने के लिए मिलती है। वहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव्स जो अपॉइंट किए जाते हैं वो प्रेसिडेंट के लिए अकाउंटेबल होते हैं। तो हमारे जो फाउंडर हैं, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मेन ड्राफ्टर हैं, ड्राफ्टिंग कमेटी भी जिनके द्वारा हेड की गई थी, doctor B R Ambedkar sir. Doctor B R Ambedkar sir के द्वारा माना गया था कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ जो गवर्नेंस है या डेमोक्रेसी है वो मोर रिस्पॉन्सिबल होगी, स्ट्रॉन्ग सुपरविजन होगा और अकाउंटेबिलिटी होगी, हमारे जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी आपको देखने के लिए मिलेगी। तो स्टूडेंट्स ये सब यहाँ पे राइटर के द्वारा डिस्कस किया गया है एडिटोरियल के अंदर में। यहाँ पे बताया गया है कि हमारी जो ट्रेन्स के जो सेक्शंस हैं, रिसेंट अगर हम डेवलपमेंट की बात करें अब देखिए कि वंदे भारत जो ट्रेन हैं वो चलाई गई हैं, हाई स्पीड ट्रेन हैं, बुलेट ट्रेन्स की आने की बात की गई है। इसके अलावा फ्राइट कॉरिडोर्स हैं जो हमारे स्पेशल जो फ्राइट एरियाज़ हैं उनको गुड्स को डील करने के रिगार्डिंग में हमारे जो सेपरेट फ्राइट कॉरिडोर हैं वेस्टर्न एंड ईस्टर्न पार्ट वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो इन सबको डेवलप किया गया है, बट प्रेजेंट समय में कुछ चैलेंज भी हैं। चैलेंज हमारी रेलवे के सामने हैं। एक तो डिरेलमेंट ऑफ ट्रेन है जो कैग की रिपोर्ट के द्वारा बताया गया है कि पिछले पाँच साल के अंदर भी थर्टी परसेंट जो ट्रेन है उनका डिरेलमेंट आपको देखने के लिए मिलता है। Lack of maintenance of tracks हैं, शॉर्टफॉल इन इंस्पेक्शन है, जो यहाँ पे जूनियर इंजीनियर्स हैं जिनके द्वारा ट्रैक्स का जो इंस्पेक्शन किया जाता है उसका जो नंबर्स हैं वो डिक्रीज हुए हैं। यहाँ पे जो कवच एक प्रोटेक्शन सिस्टम है ट्रेन्स का वो आपको ओनली जो हमारी सदर्न एंड सेंट्रल रेलवे है उसी के अंदर देखने के लिए मिलती है। तो प्रेजेंट समय में इसको किस तरीके से चेंज किया जाए, एक तो रेलवे का जो सेफ्टी यहाँ पे जो फंड है वो क्रिएट किया जाए, उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हमको देखने के लिए मिले। इसके अलावा जो प्रॉपर मेंटेनेंस है वो किया जाए। मेक इन इंडिया के रिगार्डिंग में जो कवच प्रोटेक्शन सिस्टम को डेवलप किया गया है तो उसका जो इम्प्लीमेंटेशन है सभी एरियाज़ के अंदर किया जाए। तो इंडिया को यहाँ पे एक ज़रूरत है कि चेंज लाने की, और चेंज यहाँ पे अगर कोई भी चेंज है वो जब भी आता है जब किसी भी एक कंट्री के जो लोग हैं वो यहाँ पे चेंज को प्रपोज करते हैं, तो उसी समय में जो चेंज है उसके लाने की बात की गई है इस लेक्चर के अंदर। नेक्स्ट अगर हम बात करें एडिटोरियल के बारे में, नेक्स्ट एडिटोरियल है डार्विन के बारे में, तो इवोल्यूशन की बात की गई है वहाँ पे। तो स्टूडेंट साइंटिफिक टेम्पर का जो डेवलपमेंट है वो होना चाहिए। तो साइंटिफिक डेवलप टेम्पर के डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 51 ए है, तो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 51 ए है वो हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ के रिगार्डिंग में है, इसको स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद में ऐड किया गया था। तो 51 ए का जो एच, जो सब क्लोज एच नाम का जो आर्टिकल है उसके अंदर बताया गया है कि साइंटिफिक टेम्पर का डेवलपमेंट करना है जिससे कि हम स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी है उसको प्रमोट कर सकें, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी के बारे में। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे रिसेंट जो कंट्रोवर्सी है कि एनसीईआरटी के द्वारा जो इवोल्यूशन कॉन्सेप्ट है उसको डार्विन की जो थ्योरी है उसको यहाँ पे रिमूव किया गया है और ओनली इलेवेंथ में जो साइंस जो बच्चे ऑप्ट करेंगे उन्हीं को वो रीड करने के लिए मिलेगा इलेवेंथ क्लास के अंदर में भी। तो यहाँ पे जो राइटर हैं उनके द्वारा बात की गई है कि इंडिया के अंदर ये जो ट्रेंड है वो काफ़ी कॉमन है। काफ़ी सारे ऐसे कंट्री हैं जिसमें अरब कंट्रीज़ हैं जो आपको देखने के लिए मिलेंगी कि जिनके अंदर में बेसिकली जो आपको डार्विन की जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज़ का जो कॉन्सेप्ट है उसका यहाँ पे जो बैन है वो देखने के लिए मिलेगा, जिसमें सऊदी अरेबिया है, मोरक्को है, अल्जीरिया है, ओमान है। इवन यूएस के अंदर भी ये कॉमन ट्रेंड है कि इवोल्यूशन को वहाँ पे रीड नहीं किया जाता है, जिससे कि साइंटिफिक टेम्पर डेवलपमेंट होगा और जो रिलीजियस अथॉरिटीज़ को जो क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। तो रिलीजियस अथॉरिटीज़ को क्वेश्चन को यहाँ पे बचने के लिए इस तरीके से जो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स के द्वारा एक कॉमन ट्रेंड है जिसे अडोप्ट किया गया है।
आप देखिए कि यहाँ पे इंडिया के अंदर साइंटिफिक टेम्पर का डेवलपमेंट की क्यों ज़रूरत है, उसके बारे में अगर हम बात करें, आप देखिए कि इंडिया के अंदर ऑलरेडी काफ़ी सारी इनइक्वलिटीज़ आपको देखने के लिए मिलती हैं। कास्ट सिस्टम का प्रिविलेंस आपको देखने के लिए मिलता है कि इंडिया के अंदर कास्ट सिस्टम है, कास्ट हायरार्की के रूप में डिवाइड किया गया है। कुछ कास्ट को अपर कास्ट या किसी को लोअर कास्ट का डेजिग्नेशन दिया जाता है। आप देखिए कि कोई भी कास्ट है वो लोअर नहीं होती है, बट काफ़ी एक डिह्यूमनाइज वे में ये जो वर्ड्स हैं वो यूज किए जाते हैं कि लोअर कास्ट से बिलोंग करते हैं। कोई भी कास्ट लोअर नहीं हो सकती है। तो इंडिया के अंदर में ये जो इंस्टीट्यूशनल जो इनइक्वलिटी है उसको रिड्यूस करने के लिए इवोल्यूशन को या साइंटिफिक टेम्पर का जो डेवलपमेंट है वो ज़रूरी है। सोसाइटी के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है, चाहे इनकम लेवल पे हो, कास्ट के लेवल पे हो, सेक्स के लेवल पे हो, आप देखिए कि जेंडर बायस आपको जो वायलेंस है, जेंडर बायस जो डिस्क्रिमिनेशन है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है। सेकंड, यहाँ पे जो, अ, इवोल्यूशन का जो डार्विन का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे इलेवेंथ क्लास के अंदर रखा गया है। तो आप देखिए कि हमारे यहाँ पे ऑलरेडी एन एस एस ओ की जो रिपोर्ट है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस का जो रिपोर्ट है वो बताती हैं कि इंडिया के अंदर जो ड्रॉप आउट रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है। सेवनटीन टू ट्वेंटी सेवन परसेंट जो लोग हैं उनका आपको टेंथ क्लास के बाद में जो ड्रॉप आउट है वो देखने के लिए मिलता है। तो ड्रॉप आउट रेट काफ़ी हायर होने की वजह से तो साइंटिफिक टेम्पर का जो डेवलपमेंट है वो, अ, जो इनिशियल फेज ऑफ एजुकेशन है उसी के अंदर करने की ज़रूरत है। यहाँ पे इनके द्वारा जो राइटर के द्वारा एक एग्जाम्पल दिया गया है कि न्यूजीलैंड के अंदर में कि न्यूजीलैंड के अंदर में जिस तरीके से जो माओरी वे ऑफ नोइंग है, जो उनका एंशिएंट नॉलेज है, और उसको मॉडर्न के साथ में उन्होंने किस तरीके से कंबाइन या को कोलोबरेट किया है, उसके बारे में बात की गई है कि इंडिया को भी अपनी जो माइथोलॉजिकल नॉलेज है या जो एंशिएंट नॉलेज है उसको रखना चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पे साइंटिफिक डेवलप, टेम्पर को डेवलप करने के लिए जो इवोल्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है उसको बताने की ज़रूरत है, जिससे कि यहाँ पे बच्चे का जो साइंटिफिक टेम्पर डेवलप हो, उनकी इंक्वायरी एंड क्वेश्चनिंग की जो पावर्स हैं वो डेवलप हों। तो स्टूडेंट्स उन सब के बारे में बात की गई है कि डार्विन की क्या इंपॉर्टेंस है, पीरियोडिक टेबल्स को भी रिमूव किया गया है, उसके बारे में यहाँ पे, अ, एडिटोरियल में बात की गई। तो ये आज का हमारा एडिटोरियल का डिस्कशन था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप नोट डाउन ज़रूर से करना। तो student thank you, thank you very much.